नमस्कार दोस्तों आज दोस्तों हम बात करेंगे काली सरसों की बौई का जोकी उचिस समय चला आए तो हम कौन सी किसमों की किन राजियों में चुनाव करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं तो दोस्तों जो हमने राज लिये हैं उनको दो भागों में हमने डिवाइड कर दिया है क्योंकि सभी प्रजातियां जो हैं सभी राजियों के लिए उपयोक्त नहीं हैं तो यहां पर हम जो पहले चुनाव कर रहे हैं उसमें से 36 गड़, मद्ध, प्रदेश, उडिशा, प्योक्त किसमें हैं जो अच्छा उत्पादन दे सकती हैं उनकी बात करेंगे और उसके बाद जो है हम अन्य जो राजी हैं उनके बारे में बात करेंगे 36 गड़, मद्ध, प्रदेश, उडिशा, पस्चिम बंगाल, बिहार और असम में बोई जाने वाली किसमें हैं और अच्छा उत्पादन देने वाली हैं तो उनके बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले जो किसम हम ले रहे हैं किसान दोस्तों वो पूसा आदित नाम से है यह एनपी सी नव के नाम से भी जाने जाती है और इसके पकने की अवद एक सो तीस दिन से एक सो पाइतिस दिन है उपाज इसकी छे से साथ कुंतल प्रतेकर के बीच रहती है यहां खरा मि अबर के अंतिम सप्ताह तक हम बुवाई इसकी कर सकते हैं या पावड़ी मिल्ड एफिड उग्रोधी पर जाते हैं तो इसलिए हम खराब मोसम या खराब मिटी वारे छेत में भी इसकी बुवाई करके उत्पादन अच्छा ले सकते हैं के बाद दोस्तों आती है दूसरी क की जा सकती है और बहुत कम दिन में या पकर तयार हो जाती क्योंकि इसकी समय वदी जो पकने की है वो 110 दिन ही मातर है और उपज इसकी साथ से साढ़े साथ कुंतल प्रतेकर हमको मिल जाते हैं बुवाई का समय जो है सितंबर से और नवंबर महीने के अंतिम सप्ताह तक हम अब दोस्तों तीसरी जो किसमाती है पूसा महक नाम से है और इसको जे डी शिक्स नाम से भी जानते हैं बुवाई का समय जो है सितंबर से अक्टूबर महीना उचित रहता है पकने की अवद 118 से 120 दिन है उपज जो है छे से साथ कुंतल तक इसकी भी मिल जाते है इसरी किस दोस्तों जो है वो पूसा तारक है इसको ई जे जी 912 नाम से भी बहुत से किसान भाई जानते हैं बुवाई का समय सितंबर महीने से और दिसंबर महीने के अंतिम सब्ताह तक हम करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं पकने की अवद 121 दिन है और उपज 8 से 9 कुंतल के बी द्रों के लिए उपयोगत है और इसकी उपज जो है 9 से 10 कुंतल प्रतेकर हम को मिल जाती है पकने की अवद 125 से 30 दिन है बुवाई का समय सितंबर से और मध्य नवंबर तक उचित रहता है करेंगे हरियाणा उत्तर प्रदेश उत्तराखंड पंजाब जमू एंड कस्मीर हि किस्मों की बुवाई हम करके अच्छा उत्तराखंड ले सकते हैं उसमें से जो सबसे पहली किस्म हमने लिया है वो पूसा डबल जीरो जिसको मस्टर्ड यानि सर्सों 31 नाम से भी जानते हैं और पी डी जेड वन नाम से भी इसको बहुत से किसान भाई जानते हैं या सिंच 145 दिन है और इसके बाद जो दूसरी किस्म है पूसा सर्सों 30 यानि LES 43 नाम से भी इसको बहुत से किसान भाई जानते हैं और इसको मध्य प्रदेश के सिंची छेत्रों में भी बुवाई करके हम अच्छा उत्पादन ले सकते हैं इसकी उपच जो है 6-8 कुंतल के बीच हम को मिल जाते हैं आवद ही जो है 130 दिन से 135 दिन है और इसके बाद जो किसान दोस्तों है पूसा 29 L.E.T. 36 इसकी बुवाई हम सितंबर महीने से और अक्टूबर महीने के आखरी सब्ताह तक कर सकते हैं उपच जो है 8-9 कुंतल प्रतेकर है और इपकने की आवद 135 दिन है इसके बाद पूसा 24 है जिसको L.E.T. 18 नाम से भी जानते हैं और एक पूसा किस्म जो है 22 नाम से इनकी बुवाई हम करके भी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं इनकी उपच जो है 8-9 कुंतल है और पकने की आवद 140 दिन है बुवाई का समय सितंबर से अक्टूबर महीना उचित रहता है इसके बाद किसान दोस्तों जो बहुत अच्छा उत्पादन देने वाली किसम है जो पूसा संथान की बहुत अच्छी किसम बानी जाते है जिसका नाम है पूसा बिजाई NPJ 93 नाम से भी जानते हैं और इसका उत्पादन जो है काफी अच्छा निकुस्मों के मुकाबले मिलता है क्योंकि इसकी उपज 10 कुंतल से साड़े 10 कुंतल प्रतेकर हमको मिल जाती है पकने की अवद 145 दिन से 150 दिन है और इसकी बुवाई हम सितंबर के प्रथम सब्ताह से अक्टूबर के अंतिम सब्ताह तक कर सकते हैं और हमको बहुत अच्छा उत्पादन इससे मिल जाता है तो दोस्तों इन में से जो आपके छेत के अनुसार उचित और अच्छा उत्पादन देने वाली किसम है उस ब्रायटी का आप चुनाव करके और सही समय पर भुवाई करके काली सर्सों का अच्छा उत्पादन ले सकते हैं पीली सर्सों की अच्छी प्रजातियों के बारे में भी हम जानकारी लाएंगे झाल झाल